दोस्तो वेलकम बैक दोस्तो किसी भी कंटेंट क्रेटर के लिए कैमरा और उसके साथ एक ट्राइपॉड होना बहुत जरूरी होता है मैं कुछ सालों से कोडेक का ट्राइपॉड इस्तिमाल कर रहा था लेकिन उसका जो बिल्ट कॉलिटी था उतना हेवे नहीं था और उसके जो हिंजेस थे वो फाइबर के थे इसलिए कुछ दिनों पहले वो ट्राइपॉड जो है वो तूट गया और इसलिए मैं सोच रहा था कि कुछ सा ट्राइपॉड लूग जो अच्छा हो जिसके बिल्ट कॉलिटी अच्छे हो तो इसलिए मैंने एक नया ट्राइपॉड मंगवाया है और इसके आज हम अन्बॉक्सिंग करेंगे देखेंगे ये ट्राइपॉड कैसा है इसकी बिल्ट कॉलिटी कैसी है और ये कौन सा ट्राइपॉड है इसकी कीमत क्या है इस सभी इस अन्बॉक्सिंग वीडियो में आज हम देखेंगे तो दोस्तों ये जो ट्राइपॉड है ये फ्लिप कार्ट की तरफ से मैंने मंगवाया है इस बॉक्स में ये ट्राइपॉड मिला है ये भी है बहुत तो इसको हम रखते हैं बाजो में देखिए दोस्तों ये डिजिटेक का प्रोफेशनल डीवी ट्राइपॉड DTR520BH ये ट्राइपॉड है इसमें मल्टि अंगल सेंटर कॉलम फंक्शन भी है ये पोटेवल स्टर्डी फॉर डीवी कैमेरा इसमें जो स्पेसिफिकेशन से मिनिमम साथ किलो तक ये लोड पे लोड ले सकता है इसका मैक्जिमम हाइट 1510 मिलिमिटर है यानि लगभग 5 फीट के करीब है 4.95 फीट उसका मिनिमम ऑपरेशनल हाइट है जो अंगल लेके 320 mm है फोल्डेबल हाइट है 445 और इसका वेट जो है लगभग 1.5 किलो है और इसके साथ बॉल हेड है दोस्तों इसके जो फीटर से उसमें बॉल हेड स्टेडी रवराइजड लेक्स है मल्टी परपोस हैड फोर लो लेवल शूटिंग और पैनिंग ये बॉल हैड फोर अजस्टेबल होरीजन्टल पोजिशन के लिए इस्तिमाल होता है और मल्टी परपोस हैड है फोर डीवी कैमराज डिजिटल वीडियो कैमराज ये ट्वीन वन है ट्राइपॉड और मोनोपॉड ये दोनों इसमें हो सकते हैं तो चलिए इसको हम खोलते हैं इस पॉकेट में ये एक बैग आती है और ये कैरी केस है इससे हम आउटडोर शूट के लिए ले जा सकते है बहुत बढ़िया कुशन के साथ ये बैग हमें मिलती है इसके बिल्ट कॉलिटी भी बैग की बढ़िया है इससे भी हम रखते हैं साइड में एक कुछ तो इसका एडाप्टर है इसके साथ मोनोपॉड का होगा शयद और ये देखिए ये ट्राइपॉड इसके साथ एलन की भी दी गई है एलन की दोस्तो इसको हम ऐसा रखते हैं तो यहां पर एक क्याप दी गई है बॉल हेड को प्रोटेक्ट करने के लिए तो इसमें ये सब दिया है इसमें शायद इसका मैनियूल नहीं है ये बॉल हेड बहुत ही काम की चीज़ है यहां पर इसके बटन्स दिये गए हैं इससे हम इसको जितना चाहिए उतना एंगल दे सकते हैं किस लेवल पर रखना है इसे हलका सा घुमा के हम इसको एड्जस कर सकते हैं ताकि ये नहीं हिर तो दोस्तों यहां ऐसे हम इसको रख सकते हैं ये बिल्ट कॉलिटी बहुत बढ़िया है अलुम्नियम का है इसका जो ये क्विक रिलीज इसका ये क्विक रिलीज फंक्शन के साथ इसका जो पैड आता है जिससे हम क्विकले इस कैमरा को यहां पर मांड कर सकते हैं या उसको निकाल सकते हैं ये बहुत ही बढ़िया इस ट्राइपॉड का फंक्शन है ऐसे हम इसको रख सकते हैं इस से हम इस बॉल जॉइंट को हम कौन से भी एंगल में ले सकते हैं और दूसरी इसकी खास बात इसे हम हम ऐसे टॉप व्यूव भी हम इसको अगर हमें कुछ टेबल टॉप शॉट लेनी हैं तो हम इसको एक्स्टेंड कर सकते हैं इस बॉल जॉइंट को हम इसकी मदब से या टेबल टॉप शॉट हम ऐसे इसको ले सकते हैं यानि टॉप एंगल शॉट के लिए भी ये आसाने से हमें काम दे सकता है इसको बाद हम इसको अंदर स्लाइड कर सकते हैं दोस्तो ये बहुत ही खास है क्योंकि इसको डिटेचेबल मोनोपॉड है इसको हम डिटेच कर सकते हैं ये हो गया डिटेच दोस्तो ट्राइपोड का हमने बॉल जॉइंट इसका जॉइंट हेड निकाल लिया है पहले अन्बॉक्सिं में हमने ये देखा था कि एक इसका एक्विपमेंट है जो हमें ट्राइपोड के लिए काम में आ सकता है तो इसको हम उपर इसको माउंट करेंगे और इसको यहां से जॉइंट करेंगे और ये हो गया हमारा मोनोपॉड तो हम इसको लगभग इतनी हाइट दे सकते हैं तो दोस्तों हमने फिर से इसको जॉइंट किया है यहां पे लिखा है डिटैचेबल मोनोपॉड इस मोनोपॉड को हम फिर से इसको जोडते हैं और इसको हमने डिटैच कर लिया है वैसे हम इसको हाइट भी देने के लिए यूज़ कर सकते हैं यह जो डिटैचेबल मोनोपॉड को अगर फिर से हमें ज्यादा हाइट चाहिए तो हम इसको भी यूज़ कर सकते हैं ताकि हम जो टॉप एंगल शॉट है इसको और बढ़ाने के लिए भी इस एक छोटे से अड़ाप्टर का हम यूज़ कर सकते हैं वैसे इसको हम पैन शॉट के ल यूज़ कर सकते हैं और इसको हम ऐसे राउंड शॉट के लिए भी हम यूज़ कर सकते हैं या पैन करने के लिए भी हम इस ट्राइपॉड को यूज़ कर सकते हैं दोस्तो इसकी हइट इतनी हो सकती है इससे हम इस तरीके से यह बहुत ही बढ़िए बिल्ट कॉलिटी का यह ट्राइपॉड मिलता है इसके साथ जो यह यह कैप है इस बॉल हेड को ढखने के लिए एख कमपनी के तरफ से डिजि टेक के तरफ से हमें दिया गया है ताकि इसको धूल मिट्टी से उसका function खराब ना हो तो ये Dizzy Tech का tripod है लगभग ये 5200 के करीब हमें online मिलता है अगर scheme है तो उससे भी आपको कम कीमत में ये मिल सकता है तो दोस्तों ये unboxing आपको कैसी लगी अगर आपको ये video अच्छा लगता है अगर इसके बारे में आपको कुछ पूछना है या कुछ आपके सवाल होंगे तो आप comment box में comment करके मुझे पूछ सकते हैं Thank you for watching this show Have a nice day